नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Silver USD की। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन के सामने Silver USD का चार्ट है, जिसमें मैंने पाँच मिनट के टाइम फ्रेम को लगाया हुआ है और इसमें जिस तरीके की मूवमेंट लास्ट ट्रेडिंग सेशन में रही और पिछले पूरे हफ्ते हमने जिस तरीके का एक मूवमेंट देखा है, उसे देखते हुए हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि आने वाले टाइम में, आने वाले सेशन में कौन से प्राइस लेवल हमारे लिए सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम करेंगे और उन्हें देखते हुए हमारा आगे का क्या व्यू है, क्या हमें बाइंग करनी चाहिए, सेलिंग करनी चाहिए या थोड़ा सा वेट करना चाहिए किसी भी ट्रेड में एंटर करने से पहले। तो आइए शुरू करते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे Silver USD का चार्ट। दोस्तों, अगर लास्ट ट्रेडिंग सेशन की बात करें, आ, Silver में एक साइडवेज ट्रेडिंग चल रही थी जिसमें मार्केट नीचे गया, ऊपर गया, फिर और ऊपर, फिर यहाँ से नीचे, फिर इस पूरे पार्ट में मार्केट ने बहुत कंसोलिडेट किया और उसके बाद इसमें एक स्ट्रेंथ हमें देखने को मिली, वहाँ से करेक्शन थोड़ी सी, फिर मार्केट में रिकवरी और फाइनली 27.279 पे आके मार्केट क्लोज हो गया। दोस्तों, ये चार्ट अगर आप देखेंगे और गोल्ड का चार्ट देखेंगे, आपको बिल्कुल एक, एक इन्वर्सली प्रोपोर्शनेट व्यू आपको नजर आएगा। गोल्ड में, ये मैं एंड की बात नहीं कर रहा, यहाँ तक की बात कर रहा हूँ। इससे पहले गोल्ड में एक डाउनवर्ड ट्रेंड था, इसमें एक स्लाइटली एक अपवर्ड ट्रेंड, अपवर्ड भी नहीं कहेंगे तो हम स्ट्रेंथ इसे ज़रूर कहेंगे, जिसमें बार बार यहाँ के बाद सपोर्ट मिला, यहाँ सपोर्ट मिला और मार्केट फिर यहाँ पर इन लेवल्स पे कंसोलिडेट होने लग गया। तो और तब तक गोल्ड में एक सेलिंग प्रेशर बना हुआ था, कंटिन्यूस सेलिंग प्रेशर। Silver ने ऊपर के लेवल्स को होल्ड करके रखा और एंड में हमने देखा कि इवनिंग सेशन के बाद इसमें एक अच्छी तेज़ी हमें देखने को मिली। इतनी अच्छी भी नहीं कि मैं बहुत अच्छी कहूँगा। वहाँ से मार्केट में थोड़ी सी करेक्शन, फिर मार्केट ने एक रिकवरी दिखा के ऑलमोस्ट अगर यहाँ पर इस रेंज में मार्केट रहता है तो अपने जो हायर रेंज है उसके बीच में आकर Silver ने अपने आप को क्लोज किया। एक इस तरीके का इसमें एक व्यू हमें देखने को मिला। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले एक बार Silver में जिस तरीके की ट्रेडिंग अभी चल रही है, क्या व्यू है देखिए। Silver में गोल्ड से कंपैरिजन हमने कर लिया और अभी एक चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट है कि Silver में स्ट्रेंथ अभी भी बनी हुई है और जिस तरीके से इसने अपनी क्लोजिंग दिखाई है उसमें चांसेस ये हैं कि मार्केट एक या तो गैप अप ओपनिंग दिखा सकता है या फिर एक मतलब ओपन अगर फ्लैट होता है तो मार्केट में स्ट्रेंथ जो है वो कंटिन्यू रह सकती है मंडे के सेशन में। तो उस चीज़ पर आप खास ध्यान रखिएगा। शॉर्ट सेलिंग के लिए आपको किसी एक सही प्राइस का आपको वेट करना पड़ेगा। कोई रैंडम ट्रेड आप मत कीजिए कि आपने शॉर्ट सेलिंग करनी है तो यहाँ पर भी मार्केट खुलते ही आप शॉर्ट सेलिंग में आप एंटर कर गए और फिर आप वेट कर रहे हैं कि कब आपको प्रॉफिट होगा। मार्केट थोड़ा सा ऊपर चला जाएगा, आप ये सोचने लगेंगे कि एटलीस्ट मेरे सेलिंग प्राइस से तो मार्केट नीचे आ जाए तब मैं निकलूंगा, और देखते ही देखते आपको ये लगे कि मार्केट तो मार्केट तो बहुत ऊपर चला गया।
तो जैसा भी है, थोड़ा सा ध्यान से आप ट्रेड कीजिए। सेलिंग के लिए भी हम बात करेंगे, बाइंग के लिए भी बात करेंगे। चलते हैं पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं क्या व्यू हमें नज़र आ रहा है। यहाँ पर अगर हम बात करें, मार्केट में एक इस तरीके का नीचे नीचे, फिर ऊपर, फिर नीचे नीचे, फिर ऊपर, फिर यहाँ क्लोज। देखने में बिल्कुल ये साइडवेज ट्रेंड आपको लग रहा है। यहाँ सिर्फ एक ही चीज़ थोड़ी सी इंपॉर्टेंट नज़र आ रही है, वो ये कि जो इसका ये लोएस्ट प्राइस टच हुआ था, यहाँ से मार्केट धीरे धीरे अपनी स्ट्रेंथ को कंटिन्यू करके ऊपर जा रहा है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट साइन है। देखिए, कई सारी चीज़ें होती हैं, आ, मेरे पास कई मैसेज आते हैं कि आ, कौन सी स्टडी, मैं हर बार एक ही जवाब देता हूँ। किसी ने एक बार मुझसे पूछा था आ, उस दिन लाइव सेशन में कि प्राइस एक्शन पे मैं कुछ बताऊँ। देखिए, प्राइस एक्शन भी वही चीज़ है जो मैं आपको बताता हूँ। ट्रेंड लाइन में अगर आप थोड़ा सा अपनी एक एक्सपीरियंस देखेंगे कि ट्रेंड लाइन कैसे काम करती है, तो वही प्राइस एक्शन है। इस ट्रेंड लाइन को अगर आप ज्वाइन कर देंगे इस तरीके से, तो यहाँ पर इस पॉइंट के नीचे मार्केट का आना, सस्टेन करना, वो इसमें एक सेलिंग प्रेशर बना देगा। प्राइस एक्शन क्या है आपके, मतलब प्राइस इज द किंग. जो प्राइस है यहाँ पर, ये प्राइस, ये प्राइस या इसका करंट प्राइस। देखिए, प्राइस एक्शन का सिर्फ एक मतलब है, ये थोड़ा ना कॉम्प्लिकेटेड है समझना कि प्राइस ही राजा है, वो किसी स्टडी को नहीं मानता। जो इसका अभी प्राइस है वही आपको ये इंडिकेट करेगा कि ट्रेंड क्या होना चाहिए, कैसे होना चाहिए। और दूसरा, एक ट्रेंड लाइन, सपोर्ट रेजिस्टेंस और थोड़ा सा हिस्टोरिकल व्यू इसमें कैसा चल रहा है कि किस लेवल के बाद आ, हम बार बार सेलिंग देख रहे हैं, किस लेवल पे हम बार बार हम बाइंग देख रहे हैं, ये कुछ लेवल है। प्राइस एक्शन अपने आप में कुछ नहीं है, पर वो अपने आप को राजा की तरह पेश करता है कि और किसी चीज़ पर आपका बिलीव जो है वो गलत है। Price action is the king. थोड़ा सा आगे चलते हैं तो आपको मैं उसी में थोड़ा कुछ मैं बताता हूँ। देखिए, अगर मैं यहाँ की बात करूँ, मार्केट ऊपर गया, ये जो प्राइसेस हैं प्राइस एक्शन में इसे ये माना जाएगा कि जो सेलिंग है वो वापस इस लेवल के आसपास आ सकती है, ठीक है। दूसरी चीज, इस पॉइंट को ले लेते हैं और इसे इस तरीके से हम कनेक्ट करते हैं, पर यहाँ पर कनेक्ट करना गलत है, जो कनेक्ट करना रहेगा वो ज़्यादा सही यहाँ पर रहता।
इस पॉइंट को इस तरीके से। तो जहाँ पर भी इसने इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करना शुरू किया है, वहाँ पर थोड़ी सी इसमें स्ट्रेंथ के इंडिकेशन आने लग गए हैं। इसी तरीके से अगर मैं नीचे इन लेवल्स को ज्वाइन करूँ तो वो कहाँ पर जा रही है लाइन, वो उसके नीचे आएगा तो सेलिंग आएगी। ये सारी चीज़ें प्राइस एक्शन में आती हैं। सपोर्ट कहाँ मिल रहा है, रेजिस्टेंस कहाँ मिल रहा है, और कैंडल स्टिक पैटर्न, उसमें आपके बहुत सारे व्यू हैं, किस तरीके से डबल टॉप है, डबल बॉटम है, हेड एंड शोल्डर है, या डोजी है, या फिर वाइट सोल्जर है, ब्लैक क्रो है, क्या चीज़ है क्या नहीं है, बहुत सारी चीज़ें हैं। आप, आपको खुद ये जज करना होगा क्या आपको ट्रेंड लाइन समझ में आ रही है, क्या आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस समझ में आ रहे हैं। और इन सब के समझने के बाद सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ है जिसे सब ट्रेडर इग्नोर करते हैं, क्या आप उनको लेकर आप ट्रेड कर पा रहे हो? ये सबसे इंपॉर्टेंट है। आपको भले ही आपने, मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, मान लीजिए ये एक पर्टिकुलर स्क्रिप्ट है जिसका यहाँ पर प्राइस है टू थाउजेंड का, ठीक है। आप इस लाइन को मैं आगे ले जाता हूँ, आप यहाँ नाइनटीन फिफ्टी पर एक प्राइस था, आपने यहाँ पर शॉर्ट सेल कर दिया, यहाँ से मार्केट ऊपर जा रहा है, टू थाउजेंड आ गया। आप अपने आप से पूछिए क्या आप टू थाउजेंड के ब्रेक होने के बाद निकलते हैं या नहीं निकलते हैं? प्राइस एक्शन समझना मतलब उसमें कोई बस यही दो चार चीज़ें हैं, कुछ नहीं है। किसी स्टडी में भी आप कोई सी भी स्टडी ले लीजिए, उसमें भी यही चीज़ें होंगी, दो चार चीज़ें होंगी कि मार्केट को ऊपर जाने के इंडिकेशन कब आ रहे हैं, नीचे जाने के इंडिकेशन कब आ रहे हैं। उससे बड़ी चीज़ ये है, क्या आप उस स्टडी को फॉलो भी कर रहे हो? कोई नहीं करता, मतलब करते हैं पर वो फॉलो करना ही सबसे ज़्यादा आपका एक सबसे बड़ा टेस्ट होता है। क्या आपको अब यहाँ पर ये टू थाउजेंड के ऊपर ऐसे चांसेस हैं कि मार्केट ऊपर चला जाएगा, पर आपने एग्जिट नहीं किया, ठीक है, मार्केट ऊपर चला गया, आपको लगेगा कि हाँ स्टडी बहुत अच्छी है। दूसरा एग्जांपल देता हूँ, ये टू थाउजेंड है, आपने नाइनटीन फिफ्टी पे सेल कर दिया, मार्केट ऊपर जा रहा है, सेम सिचुएशन, आपने यहाँ पर एग्जिट कर लिया, ठीक है, आप ध्यान से सुनना दोनों चीज़ों में डिफरेंस। आपने यहाँ पर एग्जिट कर लिया, मार्केट यहाँ से नीचे के लिए टर्न ले लेता है, आपका व्यू उस दिन इस प्राइस एक्शन पे भी बदल जाएगा, सपोर्ट रेजिस्टेंस पे भी बदल जाएगा। आप ये सोचने लगेंगे मार्केट बेकार है, सबको लॉस होता है, आ, इसमें सिर्फ एक ही चीज़ है, जब तक प्रॉफिट ना आ जाए। मतलब हर किसी की अलग अलग थ्योरी है, हर किसी का अलग अलग थॉट प्रोसेस है, कोई कैसे सोचता है, कोई कैसे सोचता है। आपको विश्वास करना होगा इन स्टडीज़ पे, तब जाकर आप कामयाब बनेंगे। लॉस होगा आपको, एक बार नहीं बहुत बार होगा।
आप उस स्टडी को कितना ठीक से समझ पा रहे हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ अगर इतना ही आसान होता तो सभी इसमें ट्रेड कर रहे होते। आसान भी नहीं है, मुश्किल भी नहीं है। इसके ऊपर अगर मार्केट, मतलब इसे अगर मार्केट ब्रेक करेगा, बिल्कुल आपको निकलना है, आपको एग्जिट करना है। उसमें आपको थोड़ा सा बैक टेस्टिंग करनी पड़ेगी कि क्या हमें निकलना सही रहता है और निकल, और अगर हम एग्जिट लें तो किस स्ट्रेटेजी से लें। हमने जब एंट्री ली थी तो तब क्या हमने कुछ सोचा था? 1950 पे जब हमने सेल किया तो हमारा कुछ माइंड में था कि हम यहाँ पर निकलेंगे या नहीं निकलेंगे, और अगर निकलना था तो हमें 2000 पर स्टॉप लॉस लगा के बिल्कुल बैठ जाना था। ये चीज़ें आपके लिए करनी बहुत मुश्किल है। आप एग्जीक्यूट जब तक नहीं करेंगे इन चीज़ों को तब तक आपकी प्रॉब्लम बनी रहेगी। लेवल्स समझना, मैं भी आपको लेवल्स बताता हूँ, इसके अलावा कुछ नहीं। आपको थोड़ा सा मैं ये गाइड करने की भी कोशिश करता हूँ कि आप किस तरीके से आप अपनी ट्रेडिंग कीजिए। तो यही कुछ चीज़ें हैं जो आपके लिए हेल्प करेंगी। दोस्तों, इन सब चीज़ों के अलावा एक चीज़ में और मैं मानता हूँ, वो मैंने ना कहीं सुना है, ना देखा है, ना पढ़ा है। जिस तरीके से आप एक लेवल लेके रखते हैं, एक लेवल नहीं, जो आपके पास कई सारी कॉल्स या टिप्स आती होंगी, उसमें मेरा एक चीज़ का मानना है, अगर आप इस तरीके से ट्रेड करते हैं, आपने दस लॉट ले लिए, आपने सौ रुपये पर बाइंग की है, इसमें स्टॉप लॉस आपका 95 का हो गया, आपके पास टारगेट तीन होंगे। ज़्यादातर जो कॉल प्रोवाइडर हैं, ये जो फर्जी होते हैं, उनमें से मोस्टली फर्जी होते हैं। देखिए, लेवल्स आपके लिए काम में आते हैं, आपके लिए कॉल काम में नहीं आती। कॉल में वो उसने इससे पहला वो प्राइस दे देगा 105 पे मेरा पहला टारगेट है, 115 पे मेरा दूसरा टारगेट है और 130 पे मेरा तीसरा टारगेट है। और एक चीज़ और, यहाँ पर 95 और 105 में आपको वन इस टू वन का रेशो नज़र आ रहा है। यहाँ पर पाँच रुपये का लॉस, यहाँ पर पाँच रुपये का प्रॉफिट। उनका जो पहला टारगेट होता है ना, वो लॉस से भी छोटा होता है, ठीक है। यहाँ पाँच का प्रॉफिट है तो यहाँ पर दो या तीन या मैक्सिमम चार रुपए का प्रॉफिट आपको दिखा रहे होंगे, ठीक है। ये इस तरीके से रहता है। दूसरा, एक सौ पंद्रह चला जाए तो, तो उनका सेकंड टारगेट हिट हो गया, और 130 चला जाए तो उनका थर्ड टारगेट हिट हो गया। अब यहाँ पर वो अपनी कोई शीट बनाते हैं, एक्सेल शीट बनाते हैं अपनी परफॉर्मेंस दिखाने के लिए। देखिए, आपने एक जगह ट्रेड लिया है, आपका एक लॉट है, यहाँ पर अगर आपको लॉस होता है आपको पाँच रुपये गए, आपका प्रॉफिट होता है आपको पाँच रुपये है। ये मैं मैक्सिमम मतलब एक उस प्राइस की बात कर रहा हूँ कि उन्होंने कि उन्होंने टारगेट लेवल बहुत अच्छा दिया है आपको, तो वन इस टू वन का रेशो होगा। अदरवाइज जो भी तीन तीन टारगेट देते हैं आपको, उनका कभी वन इस टू वन का रेशो नहीं होता, ठीक है। मान लेते हैं कि यही था। तो एक कॉल में उनका स्टॉप लॉस ट्रिगर, एक कॉल में उनका प्रॉफिट आ गया, एक्सेल शीट में ज़ीरो, ठीक है। एक अगली कॉल चलते हैं, उस कॉल में उनका सेकंड टारगेट ट्रिगर हो गया और फिर एक कॉल में उनका स्टॉप लॉस ट्रिगर हुआ। वो अपनी एक्सेल शीट में दस रुपए का प्रॉफिट दिखाएँगे, पर एक्चुअल क्या हुआ होगा? आप ये सोचिए एक्चुअल क्या हुआ होगा। आपने एक लॉट लिया, उसमें आपका 95 पे स्टॉप लॉस ट्रिगर हुआ। आपने जो दूसरा जिसमें 115 तक टारगेट गया है, आप 105 पे एग्जिट कर चुके होंगे। ये 99% श्योर है कि आप 105 पे आप एग्जिट कर चुके होंगे, क्योंकि वो पहला टारगेट है। वो तो अपनी एक्सेल शीट में 105 आ गया तो उसने दिखा देना है, 115 आया तो उसने दिखा देना है, <coughs> और 130 आ गया तो तो उसकी एक्सेल शीट एकदम चमचमाती हुई आपको नजर आएगी कि तीस रुपए का प्रॉफिट करवा दिया। वो तीस रुपए का कभी प्रॉफिट नहीं होता, तीस रुपए जाएगा और फिर उसे छह ट्रेड ऐसे मिल जाएँगे जिन छह ट्रेड में अगर स्टॉप लॉस ट्रिगर होता है तो उसकी एक्सेल शीट जीरो जाएगी, जबकि 130 तक होल्ड करने वाला कोई नहीं होता। तो अब जो चीज़ मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा था, पहली चीज़ के एक दो तीन टारगेट एक स्टॉप लॉस के साथ अगर आपको मिल रहे हैं तो वो कॉल का पैटर्न ही गलत है। आपको ठीक लगती होगी, पर आप इस चीज़ को ना थोड़ा समझिए कि इसमें कहाँ फर्जीवाड़ा है। दूसरा तरीका जो मैं समझता हूँ, आपका एक ही एग्जिट लेवल हो सकता है और एक ही टारगेट लेवल हो सकता है, ये पहली चीज़। दूसरा, या तो आपके स्टॉप लॉस एक, स्टॉप लॉस दो, स्टॉप लॉस तीन, इसी तरीके से टारगेट एक, टारगेट दो, टारगेट तीन, ये पैटर्न मुझे सही लगता है। वो इसलिए सही लगता है, आपने अगर थोड़ी सी नंबर ऑफ क्वांटिटी खरीदी हुई है, अगर एक ही है तो मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा कि यही आपके लिए एक सही चीज़ है, जो वन इज टू वन का रेशो, मतलब जो भी हो सकता है, पहला स्टॉप लॉस पहला टारगेट, वही आपके लिए ठीक रहेगा। पर अगर आप मल्टीपल क्वांटिटी में ट्रेड करते हैं, क्योंकि जो मल्टीपल क्वांटिटी में ट्रेड करता होगा उसी के लिए वन टू थ्री के टारगेट लेवल वो बना सकता है। स्टॉप लॉस भी इसी तरीके से एक प्राइस लेवल होता है जहां पर मार्केट में स्टॉप लॉस ट्रिगर हुआ, आप अपनी थोड़ी क्वांटिटी से आप एग्जिट कर जाइए। दूसरा स्टॉप लॉस थोड़ी और उसमें स्ट्रेंथ दिखाने की कोशिश करेगा, उस पर्टिकुलर स्क्रिप्ट में आप एग्जिट कर जाइए। तीसरा फाइनल, और उसमें आप अब भी आपके पास थोड़ी सी क्वांटिटी बची हुई है, वो रिवर्सल प्राइस होगा, वहां पर आप बिल्कुल आप एग्जिट कर जाइए, कोई पोजीशन होल्ड मत रखिए। तो ये कुछ चीजें हैं जो मैं मानता हूं कि आपकी स्ट्रेटेजी में काम आएंगी, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगी अगर आप ट्रेड करते हैं तो। तो दोस्तों इन्हीं चीज़ों में खैर टाइम निकल गया, थोड़ा सा और आगे चलते हैं। अगर आपको ये तरीका सही लग रहा हो एक बार कमेंट बॉक्स में बता देना, या गलत लग रहा हो तो भी आप बता देना कि मेरा सोचना गलत है। थोड़ा सा आगे चलते हैं एक बार चार घंटे के टाइम फ्रेम पे।
वहाँ देखते हैं क्या हमें नज़र आ रहा है। ये थोड़ी strength, down side, consolidation, up trend, strong up trend, वहाँ से मार्केट नीचे और फिर रिकवरी अच्छी दिखाई है और अभी ऊपर के प्राइसेस पे अभी मार्केट अपने आप को कंसोलिडेट करने की कोशिश कर रहा है। थोड़ा सा और आगे डेली चार्ट्स पे यहाँ हम देखते हैं मार्केट में एक स्ट्रेंथ काफ़ी ऊपर के लेवल्स और यहाँ से इस तरीके का एक पैटर्न कंसोलिडेशन अपसाइड, फिर डाउन साइड, फिर अपसाइड और अभी यहाँ पर कंसोलिडेशन। दोस्तों वापस चलते हैं हम एक घंटे के टाइम फ्रेम पे। अब उन लेवल्स को हम डिस्कस करते हैं जो हमारे लिए अब इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। देखिए सबसे पहली चीज़ कि Silver में अभी तक एक स्ट्रेंथ बनी हुई है, ठीक है। थोड़ा सा ना कॉम्प्लिकेटेड ये चीज़ तब तक चलेगी जब तक गोल्ड में एक सेलिंग प्रेशर आपको नजर आएगा और Silver में स्ट्रेंथ नजर आएगी। आप भी खुद कंफ्यूज थोड़ा सा रहेंगे अगर आप दोनों में ट्रेड करते हैं कि एक को आप प्लस कर रहे हैं, एक को माइनस कर रहे हैं। खैर, पर जब तक चार्ट्स इंडिकेट नहीं कर रहे Silver में सेलिंग, तब तक सेलिंग नहीं कह सकते, और जब तक गोल्ड में बाइंग नहीं दिख रही तब तक बाइंग नहीं कह सकते। उम्मीद ये है कि Silver में आने वाले टाइम में बहुत जल्दी हम सेलिंग देखेंगे, उसमें थोड़ा सा टाइम ज़रूर लग सकता है। हो सकता है कि जो लास्ट वीक होगा फरवरी का, उसमें हमें एक स्ट्रॉन्ग सेल नज़र आएगा। खैर एक्सपेक्टेशन है, देखते हैं, लेवल्स को फिर भी ध्यान रखेंगे। यहाँ पर अभी जो स्ट्रेंथ नज़र आ रही है उसमें सबसे पहला प्राइस हमारा रहेगा 27.05 से लेकर 2700 तक। ये एक रेंज है जिसके बीच में अगर मार्केट सस्टेन करता है तो एक सेलिंग प्रेशर को वो दिखाना शुरू कर देगा चार्ट्स पे। अभी 27.28 का लेवल है, प्राइसेस के और ऊपर जाने की उम्मीद है। अगर 27.05 ब्रेक होता है और 27 तक के बीच में ये ट्रेड करता रहता है तो सेलिंग प्रेशर बना रहेगा और 27 के ब्रेक करते ही मार्केट में और ज़्यादा प्रेशर बनना शुरू हो जाएगा, जिसमें नेक्स्ट लेवल जो होगा हमारा वो बिल्कुल यही होगा जो इसका लोएस्ट प्राइस ही वाला बना हुआ है 26.70। ये प्राइस ब्रेक होते ही मार्केट में फिर आप देख एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि एक अच्छी सेलिंग आपको देखने को मिलेगी। अदरवाइज ये स्ट्रेंथ तब तक कंटिन्यू रहनी है। अब यहाँ पर जो मैं स्टॉप लॉस की आपको बात बता रहा था, आपकी अगर मान लीजिए दो लोट आपने लॉन्ग पोजीशन क्रिएट की हुई है, पहले से आप बिल्कुल यहाँ पर आप निकल जाइए, दूसरे से आप 26.70 पे निकल जाइए, और यहाँ पर तो आप मैं मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा कि आप शॉर्ट सेलिंग की और पोजीशन ले लें, एग्जिट करें और रिवर्सल ट्रेड ले लें। तो इस तरीके से आप ट्रेड कर सकते हैं। इसलिए दोस्तों stop loss one, stop loss two, stop loss three ये स्ट्रेटेजी भी आपकी होनी चाहिए। सिंगल स्टॉप लॉस आपके लिए कई बार आपको अनचाहा नुकसान भी दे देता है। और सिंगल स्टॉप लॉस का एक और मैं आपको नुकसान बताता हूँ। मार्केट में एक स्टॉप लॉस ट्रिगर हुआ और दूसरा हो नहीं पा रहा। कई ट्रेडर ऐसे होते हैं कि वो पहले पर एग्जिट कर जाते हैं और फिर वहाँ से मार्केट ज़्यादा ऊपर नहीं गया और वहाँ से वापस उन्हें प्रॉफिट दिखा देता है। ऐसे देखिए चांस सारे आते हैं। मैं उन पॉसिबिलिटीज़ को फाइंड आउट करने की कोशिश करता हूँ कि जिसमें आपके पोर्टफोलियो में थोड़ी सी ग्रोथ होती हुई हमें हमें नज़र आए। ठीक है, स्टॉप लॉस टू पे नहीं गया, वहाँ से अगर नीचे आता है तो एटलीस्ट आपका ब्रेक इवन पॉइंट तो आपको मिल ही जाएगा। ब्रेक इवन पॉइंट आपको मिला, आपने, आप बाहर निकल गए, आपको नो प्रॉफिट नो लॉस पे आपको पूरा वो ट्रेड रहा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, नेक्स्ट टाइम देखेंगे। और यहाँ से दूसरी सिचुएशन, यहाँ से वर्स्ट सिनेरियो में वो ऊपर जाता, आपका स्टॉप लॉस टू थ्री ट्रिगर कर जाता, तो आपको ये रहता कि पहले स्टॉप लॉस से आप अच्छी थोड़ी क्वांटिटी आप एग्जिट कर चुके हैं। और ऐसा नहीं कि stop loss one two three single उसमें सिंगल शॉट में आपको ट्रिगर होने लग जाएँगे। मार्केट आपको बहुत टाइम देगा और हो सकता है बीच में हमको ये भी समझ में आने लगे कि हमें पहले निकल जाना चाहिए, वो सिचुएशन पे डिपेंड करता है। तो इस तरीके से आप ट्रेड कर सकते हैं। इसी तरीके से trade target one, target two, target three, अगर आप आ, आपने तीन टारगेट सोचे हुए हैं तो, तो वहाँ भी आप इस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं। या फिर अगर एकदम से देखिए ब्रेकआउट ब्रेकडाउन लेवल हमारे सामने होते हैं, मार्केट तब रिएक्ट बहुत स्ट्रांगली करता है। अब जैसे ये लेवल है 26.70, थोड़ी ठीक यहाँ पर मुझे सेलिंग की उम्मीद है इस लेवल के ब्रेक होने के बाद। ये लेवल ब्रेक होगा तो वो सेलिंग हो सकता है धीरे से आए या हो सकता है तेज़ से आए। तेज़ से अगर सेलिंग आ गई तो हम ऑन द स्पॉट हमारे हो सकता है एक अच्छा हमें टारगेट प्राइस मिल जाए। तो इस तरीके की एक सिचुएशन बन सकती है। तो दोस्तों यहाँ पर जो मैं आपको लेवल बता रहा हूँ 27.05 से 27 डॉलर के बीच में अगर रहता है तो सेलिंग प्रेशर बनना शुरू हो जाएगा। आप अपनी लॉन्ग पोजीशन से एग्जिट कर जाइए। मार्केट और नीचे जाता है 26.70 को ब्रेक करता है, आप एग्जिट तो करिए ही करिए, प्लस आप शॉर्ट सेलिंग में भी आ जाइए, कोई इशू नहीं है। यहाँ से मार्केट में जो स्ट्रेंथ कंटिन्यू रहती है तो उसमें 28.17 का एक टारगेट, एक लेवल है, टारगेट नहीं है, एक लेवल है, उसे भी अगर मार्केट ने ब्रेक कर दिया और सस्टेन कर गई Silver वहाँ, तो फिर हमें 29 डॉलर के आसपास तक के प्राइस या 29.50 तक के भी प्राइस हमें चार्ट्स पे देखने को मिल सकते हैं। तो ये कुछ लेवल हैं और नीचे में अभी वही रहेगा 24 डॉलर। इन सब प्राइस लेवल्स को आप ध्यान रखिए, काफ़ी हेल्प कर सकते हैं आपकी। तो दोस्तों ये था मेरा Silver MCX पे अभी का वीडियो, वो सॉरी Silver USD पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो भी कमेंट कर दें, बुरा लगे तो बुरा लगने वाले तो खैर ज़रूर कमेंट करते हैं, आ, बुरा लगे तो भी कमेंट कर दीजिए और लाइक शेयर और हो सके तो मेरे चैनल को ज्वाइन भी करें। धन्यवाद।